हेलो प्यारे बच्चो कैसे हैं आप सभी उमीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे बच्चो स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे यूट्यूब चैनल जारेडा ओनलाइन क्लासीज में बच्चो आज हम सभी सॉल करेंगे हमारे विश्य गणित की शारांशित मुल्यानकन की वर्कशीट बच्चो क्लास थर्ड की मैं याँ बात करी हूँ कक्षा तीन तो बच्चो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाए लाल बटन दबाईए और सभी मेरे यूट्यूब चैनल को सस्क्राइब कीजे चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलिए बच्चो पहला प्रेशन है सही विकल्ब का चुनाव कीजे एक माचिस की डिब्बी के आठ कौने होते हैं आप सभी को पता है आठ सो प्लस प्लस क्या जोडेंगे की आठ सो गुंड सट आ जाए तो बच्चो देखे आठ सो गुंड सट में आठ सो प्लस अगर हम घटाएंगे तो ये कितना होगा नौ तो ठीक है बच्चो आठ सो प्लस में हम नौ और जोडेंगे तो ये दोनों बराबर हो जाएंगे 121 से 5 जादा तो बचो 121 से 5 जादा कितना होगा 126 ऑप्शन दूसरा हमारा बिल्कुल सही है 100, 500, 200 तो बचो 100 में हमने 50 जोड़ा 500 हुआ 500 में 50 जोड़ा 200 हुआ बचो इसी तरह 200 में 50 जोड़ेंगे तो कितना होगा 500 तो ऑप्शन दूसरा हमारा सही है आपकी पानी की बोतल की लंबाई किस में मापी जा सकती है तो बचो पानी की बोतल की लंबाई सेंटीमेटर में मापी जा सकती है अगला है बचो सही या गलत बताईए 1 किलो मिटर बराबर 1000 मिटर बिल्कुल सही है एक इंट के 6 कौने होते हैं तो बिल्कुल बच्चो ये गलत है एक इंट के 8 कौने होते हैं तीन अंको की सबसे छोटी संके 999 है तो बच्चो ये भी गलत है तीन अंको की सबसे छोटी संके 100 होती है अगला है आपकी पैंसिल की डिब्बी की लंबाई सेंटीमीटर में मापी जा सकती है बिलकुल मापी जा सकती है एक ड्राइंग शीट के तीन किनारे होते हैं तो बचो ये गलत है एक ड्राइंग शीट के चार किनारे होते हैं अगला प्रेशन है बचो निमले के प्रेशनों के उत्तर दीजे अंक 3, 5, 0, 9, 1 का प्रियोग करते हुए दो अंकों की छोटी से छोटी संख्या लिखे तो बचो 3, 5, 0, 9, 1 की सबसे छोटी दो संख्या कौन सी होगी? 10 42 और 47 का योग ज्याद कीजे तो बचो 42 प्लस 47 कितना होगा? इसे हम जोडेंगे तो यह होगा 89 बानवे में क्या जोडे की उत्तर 100 हो जाए? तो बचो 100 लाने के लिए हम बानवे में क्या जोडेंगे? तो बच्चो हम बाणवे में जोडेंगे 8 तो ये हो जाएगा हमारा 100 500 से 10 अंक छोटी संख्या क्या होगी? तो बच्चो 500 से 10 अंक छोटी तो ये होगी 490 तो हमारा योत्तर आएगा 490 130 और 125 के बीच का अंतर ग्याद कीजे 130 और 125 तो बच्चो ये कितना होगा? 4 तो यहाँ आएगा 4 हम लिखेंगे अगला है बच्चो चित्र पराधारित प्रशन दी गई आकरती में त्री भूजों की संख्या गिनकर लिखो तो बच्चो देखें यहाँ कितने त्री भूज है? उसने 521 रूपे के कपड़े खरी देगे रहुल के पास कितने रूपे शेष बच्चो तो देखा बच्चो के पास कितने रूपे थे? आठ सो साथ कपड़े कितने के लिए बच्चो उसने पांसो गुंतीस रुपे के शेश याने कि कित्ते बच्चे उसके पास तो बच्चो इसमें से हम ये घटाएंगे तो ये हो जाएगा दस में से नौ गए एक पांच में से दो गए तीन आठ में से पांच गए तीन तो कुल 331 रुपे राहुल के पास बचे अगला है बचो अंक 310 का प्रियोग करते हुए तीन अंकों की सभी संभव संख्याइं लिखे तो बचो देखें 310 से हम कौन-कौन सी संख्याइं लिख सकते हैं तीन अंकों की 103, 130, 310 और 301 ठीके बच्चो तो इस तरह से आप सभी को अपनी वर्कशीट को हल करना है उमीद करती हूँ बच्चो आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा बच्चो अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो जल्दी से जाईए लाल बटन दबाईए और सभी मेरे यूट्यूब चैनल को सस्क्राइब कीज़े चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद